चलो Karnataka में चुनाव तो हो गए, बड़े बड़े न्यूज चैनल पर बड़े बड़े एंकर्स और विशेषज्ञ अब इलेक्शन रिजल्ट्स को प्रिडिक्ट करने पर लगे हुए हैं, लेकिन उन्हें भी इलेक्शन के नतीजों के बारे में एक्चुअली उतना ही पता है जितना पूरे देश को Karnataka के हिस्ट्री और डाइवर्सिटी के बारे में मालूम है, उसके कॉम्प्लेक्स पॉलिटिक्स के बारे में मालूम है। लेकिन एक बात तो सबको पता है, तेरह तारीख के नतीजे आने वाले असेंबली इलेक्शंस इस साल के और 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए बहुत ही ज्यादा अहम रहेंगे। तो अगर प्रधानमंत्री मोदी जी जान लगाकर Karnataka में स्टार कैंपेनर बनकर घूम फिर रहे हैं, अपने नाम और अपनी छवि पर वोट मांग रहे हैं, तो उसके पीछे एक काफी सॉलिड वजह है। Karnataka अपने आप में ही एक मिनी इंडिया है, तो साउथ की चाबी के साथ साथ 2024 के फॉर्मूला का भी टेस्ट Karnataka में आज हो गया। इस स्टेट की बात जब भी हम करते हैं तो हम यूजुअली बैंगलोर के IT jobs, pub culture या आईपीएल के सबसे कंसिस्टेंट टीम <laughs> आरसीबी पर आकर ही अटक जाते हैं। पर इन चीजों के साथ साथ इन चीजों के बाहर भी एक Karnataka है जहां बाकी इंडिया के तरह आपको काफी डेमोग्राफिक, पॉलिटिकल, जियोग्राफिकल डाइवर्सिटी आपको मिलेगी। बाकी इंडिया के तरह यहां पर भी जगह जगह पर करप्शन मिलेगी, पॉलिटिक्स में हिंदू मुस्लिम मिलेगा और स्टेट असेंबली में मारपीट भी मिलेगी और कभी-कभी सविता भाभी भी मिल जाएंगी। वैसे हेट स्पीच जो कि आजकल Karnataka में काफी सुनने को मिलता है और ऐसे कंटेंट के बीच में चूज करना हो तो चॉइस ज्यादा मुश्किल नहीं है। लेकिन Karnataka किसे चूज करेगी और इस बार इलेक्शंस में इतनी इतनी तेजी की टक्कर क्यों मिल रही है हमें, इस बात को समझने के लिए हमें इस स्टेट की हिस्ट्री को थोड़ा तो समझना पड़ेगा, चाहे ब्रीफ में ही सही।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
Karnataka स्टेट के प्रेजेंट डे बॉर्डर्स का जन्म हुआ था 1956 में after the states reorganisation act. प्रदेश बना from the erstwhile princely state of Mysore, the Coorg province and Kannada speaking regions of Bombay state, Madras state and the state of Hyderabad. तो लैंग्वेज कितना इंपॉर्टेंट है किसी स्टेट के लिए, इस बात से आप समझ सकते हैं। वन नेशन वन लैंग्वेज चिल्लाने से पहले थोड़ा सा हिस्ट्री भी टटोल लीजिए। लेकिन तब भी ये एक मिनी इंडिया है, तो स्टेट में काफी रीजनल डाइवर्सिटी है, इकोनॉमिकली काफी डिफरेंट है अलग-अलग जगह। मैसूर रीजन में जिस तरीके का इरिगेशन और अर्बन डेवलपमेंट है वो हैदराबाद के साइड में नहीं रह चुका है। ये हिस्टोरिकल डिफरेंसेस की वजह से हुआ है। अब सोचिए 100 साल पहले ही मैसूर में एजुकेशन, सोशल जस्टिस और इरिगेशन पर काम शुरू हो गया था, जबकि हैदराबाद साइड में निजाम के कास्ट फ्यूडलिज्म में वो एरिया फंसा हुआ था, तो वो एक टाइम वॉप में फंसा हुआ था। ऐसा ही काफी डिफरेंस आपको मिलेगा, डाइवर्सिटी मिलेगा रूरल एंड अर्बन एरियाज में, coastal and semi arid interior areas में। इस Karnataka में कांग्रेस पार्टी ने काफी लंबे अरसे तक पावर अपने हाथ में रखा। इंदिरा गांधी के इमरजेंसी के बाद जब कांग्रेस के खिलाफ एक सुनामी आई देश में, कांग्रेस का सफाया हो गया, तब भी तब भी कांग्रेस को Karnataka में 28 में से 26 सीट्स मिली थी। इंदिरा गांधी खुद चिकमंगलूर Karnataka से एमपी थी। तो एक तबका है इस स्टेट में जिसकी सिंपैथीज कांग्रेस के साथ बहुत लंबे अरसे तक रही है। 83 से 89 के बीच में जनता पार्टी सरकार में आई, जो बाद में स्प्लिट हो गई। उसका एक फैक्शन जनता दल सेक्युलर या जेडीएस आज भी Karnataka पॉलिटिक्स में काफी इंपॉर्टेंट माना जाता है। 89 में फिर से कांग्रेस मेजॉरिटी में आई। आज के विश्वगुरु पार्टी BJP का Karnataka में तबका वोट शेयर 3-4 परसेंट तक ही डगमगाता रहता था। BJP की तकदीर तब बदली जब 1990 में Karnataka में बड़े स्केल में कम्युनल क्लैशेस हुई, 46 लोगों की जानें गई। इसके चलते राजीव गांधी ने Karnataka के चीफ मिनिस्टर वीरेंद्र पाटिल पर खासा गुस्सा दिखाया और पब्लिकली बोल दिया कि हम चीफ मिनिस्टर को सैक कर रहे हैं, फायर कर रहे हैं। माने राजीव गांधी ने सिर्फ राजधर्म फॉलो करने की बात नहीं की, एक्शन भी लिया। लेकिन पॉलिटिक्स में कभी-कभी एक्शन लेना, चाहे वेल इंटेंशन एक्शन हो, उसके वो बैकफायर कर सकती है, उसके नतीजे अच्छे नहीं होते। दरअसल हुआ यह कि जब ये कम्युनल क्लैशेस हुए थे तब वीरेंद्र पाटिल पैरालाइज थे, उनको एक स्ट्रोक आया था, पर आला कमान ने तो फैसला ले लिया तो ले लिया, तकदीर तो सेट हो गई। परसेप्शन यह बना कि राजीव गांधी ने चीफ मिनिस्टर पाटिल का अपमान किया है, जानबूझ के अपमान किया है, और यह अपमान चीफ मिनिस्टर का नहीं पूरे लिंगायत कम्युनिटी का है। इस चूक के बाद Karnataka का सबसे अहम important voting bloc Lingayat community Congress से खफा हो गया, उसके खिलाफ हो गया और दूसरे पार्टीज की तरफ जाने लगा। आपदा में अवसर का सौभाग्य BJP को प्राप्त हुआ और BJP का वोट शेयर 4-5 परसेंट से सीधा 20 परसेंट। Master stroke. Karnataka की इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में दो कम्युनिटीज बेहद जरूरी हैं, लिंगायत और वोक्कालिगास। ना लिंगायत लगभग 15% स्टेट की पॉपुलेशन बनती है और वोक्कालिगास लगभग 11%। नंबर में फुल मेजॉरिटी नहीं है, दोनों कम्युनिटीज मिलाकर देख लीजिए तो वन फोर्थ बनते हैं हिस्सा ऑफ the state, लेकिन तब भी इंफ्लुएंशियल है। लगभग 50 परसेंट, पचास प्रतिशत कैंडिडेट्स तीन सबसे बड़े पार्टी से यही लिंगायत या वोक्कालिगा से आते हैं। इस राज्य के लगभग सभी हिस्टोरिकली अगर आप देखें तो चीफ मिनिस्टर्स लिंगायत या तो वोक्कालिगा कम्युनिटी से ही हैं। हर पार्टी चाहती है कि भाई ये कम्युनिटीज <laughs> उन पर अपना प्यार बरसाए, अपना वोट बरसाए। लिंगायत कम्युनिटी की सपोर्ट के साथ साथ BJP ने Karnataka में पहली बार अपना सोशल बेस बढ़ाना शुरू किया। 2008 में for the very first time BJP ने Karnataka में जीत हासिल की और साउथ इंडिया में पहली बार कमल खिला। अगर BJP को अगले साल 300 से ज्यादा आंकड़ा पार करना है तो साउथ को जीतना पड़ेगा, यह बात BJP को मालूम है। पिछले इलेक्शंस में 2018 में Karnataka में हंग असेंबली हुई, कांग्रेस और जेडीएस ने एक कोalition सरकार बनाई, लेकिन एक साल के अंदर अंदर 2019 ऑपरेशन कमल और कमल के साथ वहां फिर से सबका अप्रैल फूल बन गया और BJP का कमल खिल गया। ऑपरेशन कमल क्या है, अगर thedeshbhakt नहीं देखते हैं, बेल आइकॉन नहीं दबाते हैं, SUBSCRIBE बटन नहीं दबाते हैं ना, तो एक डिटेल्ड एपिसोड है, देख लीजिएगा कि ऑपरेशन कमल क्या चीज है। हालाँकि BJP का परचम देश के आधे राज्यों में आज लहरा रहा है Karnataka, लेकिन उसके लिए एक खास तौर से इंपॉर्टेंट है। Karnataka BJP का सदन गुलिस्तान है, अरे मॉडल हिंदुत्व स्टेट है। जिस तरीके से गुजरात में पकड़ बनाने के बाद, गुजरात लैब एक्सपेरिमेंट के बाद BJP ने पूरे नॉर्थ में अपना दबदबा बनाया, उसी तरीके से Karnataka के जरिए BJP साउथ में एक्सपैंड करना चाहता है, तो लॉन्च पैड तो यही है। लेकिन तब भी Karnataka BJP के लिए एक चैलेंज हमेशा बनी रही है। BJP का आइडियोलॉजिकल मॉडल जो नॉर्थ में इतना सॉलिड चलता है, साउथ में उतना हिट नहीं है, एटलीस्ट सुपर हिट तो नहीं है। साउथ इंडिया का लैंडस्केप अलग है, पॉलिटिकली अलग बातचीत होती है, कास्ट पॉलिटिक्स बहुत अलग तरीके से चलते हैं, लैंग्वेज बैरियर तो है ही है, हिंदू मुस्लिम कार्ड उतने आराम से नहीं चलता है जितना यूपी में चलता है, और कूट कूट के रीजनल प्राइड लोगों के अंदर भरा हुआ है। BJP तो देखती होगी साउथ में और सोचती होगी ये हो क्या रहा है। केरला में कम्युनिस्ट पार्टी पावर में है, इतना कोशिश करने के बाद भी तमिलनाडु का चीफ मिनिस्टर गर्व से कहता है कि वो एक एथिस्ट है, और नाम भी क्या, स्टालिन। आंध्र के चीफ मिनिस्टर तो क्रिश्चियन है, और तेलंगाना में टीआरएस और एमआईएम मिलकर इफ्तार पार्टीज ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। बहुत नाइंसाफी है। ऐसे में Karnataka BJP का एकलौता पत्ता है साउथ में, और अगर यह पत्ता कट गया तो Karnataka Story बनानी पड़ेगी। ओ by the way, Kerala story देखा कि नहीं देखा? हमारा पिछला रिव्यू बहुत लोगों को पसंद आया, थैंक यू फॉर दैट. उधर कांग्रेस भी कहना चाहती है कि भाई हम भी अभी जिंदा हैं, हैं? हमारा ये कमबैक मोमेंट है, Karnataka से शुरू होगा 2024 का सफर, हम परचम वापस लहराएँगे, we will come back, rahul gandhi का रिलॉन्च होगा। अगर कांग्रेस को 40% कमीशन और एंटी इनकम्बेंसी का फायदा मिलता है तो यह एक बहुत बड़ा मोरल बूस्टर होगा कांग्रेस पार्टी के लिए आने वाले दूसरे स्टेट इलेक्शन के लिए, खासकर कि तेलंगाना में जहाँ BJP कांग्रेस को धीरे-धीरे नंबर 2 से नंबर 3 के पायदान पर डाल रहा है, उसे कम से कम फाइट करने की थोड़ी बहुत ताकत मिलेगी। BJP यह बात मानती है कि इस बार Karnataka में टक्कर कांटे की है, लेकिन एड़ी चोटी का जोर लगाया जा रहा है। लेकिन क्या BJP अपनी स्ट्रैटेजी बदल पाएगी साउथ के लिए इतनी जल्दी, हाँ, अपना सब कुछ रिटेन करते हुए? देखिए, BJP हमेशा एक पार्टी नहीं रही है, हाँ, वो एक भाषा नहीं बोलती है। अगर आप Kukufm पर BJP then and now सुनोगे तो आपको पता चलेगा कि BJP आज 10 साल पहले से या 20 साल पहले से कितनी अलग पार्टी है। हिंदी में ये ऑडियो बुक ये बात काफी साफ तरीके से आपके सामने रख देगी with facts and data. Kuku FM आज हमारे एपिसोड के पार्टनर्स भी हैं। Kukufm पर जहाँ आप 10,000 से ज्यादा audio books, courses and stories पा सकते हैं। 20 से भी ज्यादा कैटेगरीज जिनको आप एक्सप्लोर कर सकते हैं, जैसे self help, finance, motivational, science etcetera etcetera. और आपके प्रोफाइल के अनुसार ऑडियो बुक रिकमेंडेशंस भी आपको मिल सकती हैं। और इस 10,000 ऑडियो बुक के खजाने को आप एक टच में सर्च कर सकते हैं, स्कैन कर सकते हैं और बुकमार्क भी कर सकते हैं। Kukufm पर आज के डेट पे 2.5 मिलियन एक्टिव सब्सक्राइबर्स हैं। Kukufm का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया हुआ है। अगर आप Kukufm डाउनलोड करके यूज करते हैं कोड DB50, then Kukufm के फर्स्ट मंथ के subscription पे 50% ऑफ, यानी 10,000 ऑडियो बुक्स को आप चूज कर सकते हैं ओनली एट 49 रुपीज।
चलो बैक टू द स्टोरी. प्रोत्साहन, पावर और प्रेस्टीज के साथ साथ Karnataka election के इलेक्शन विनर को मिलेगा एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, पैसा। Karnataka में अनलिमिटेड अमाउंट ऑफ करप्शन है, ये सबको मालूम है। अरे जब देश भर के ग्रेजुएट बेंगलुरु जा सकते हैं पैसा कमाने के लिए, तो नेता टाइप लोग भी थोड़ा कमा सकते हैं। बट सीरियसली बोल रहा हूं, बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि भाई करप्शन 40% है, अगर 20% तक भी नेता टाइप लोगों ने कर दिया तो वो बहुत खुश हो जाएँगे। अजीब फकीरी चल रही है हमारे यहाँ। पिछले कुछ महीनों में Karnataka में नेताओं की कैंपेनिंग जोर शोर से चलती आई है। BJP नए नए स्टार कैंपेनर्स लाई है, जनरेशनल चेंज के नाम पर पूरे एमपीज को बदल दिया गया है, पर स्क्रिप्ट वही पुराना वाला चल रहा है। हिजाब, हलाल, लव जिहाद खतरे में है। BJP के Karnataka चीफ ने तो जनवरी में ये बात कह दी थी अपने पार्टी वर्कर्स को कि बात सिर्फ बड़े बड़े मुद्दों पर होनी चाहिए, जैसे कि लव जिहाद, ये छोटे मोटे मुद्दे हैं, गटर, सुएज, रोड, गू, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है, ट्रैफिक जैम, ये सब क्या चीजें हैं, इसके बारे में बात क्यों करें हम। BJP सरकार ने इलेक्शन के ठीक कुछ महीनों पहले Karnataka की रिजर्वेशन पॉलिसी को काफी कंट्रोवर्शियल तरीके से चेंज कर दिया। 4% मुस्लिम रिजर्वेशन को हटा दिया गया और 2-2% लिंगायत और वोक्कलिगा समुदाय के हिस्से में डाल दिया गया। चाणक्य साहब ने तो तेलंगाना में भी कह दिया है कि अगर BJP तेलंगाना में पावर में आएगी तो Karnataka मॉडल को लागू कर दिया जाएगा, तेलंगाना में मुस्लिम रिजर्वेशन को हटा दिया जाएगा। पर कहीं ना कहीं BJP का यह ट्राइड एंड टेस्टेड मॉडल इस बार थोड़ा सा अटक अटक कर चल रहा है। हिंदू मुसलमान दोहराना इसलिए भी पड़ रहा है क्योंकि वो 5 ट्रिलियन टन जीडीपी, 2 करोड़ रोजगार, किसानों की income double, make in India, education, health care वगैरह वगैरह, डबल इंजन सरकार कुछ खास डिस्टेंस ट्रैवल नहीं कर पाई है। डबल इंजन जिस पटरी पर चल रही है उस पर भी काफी दरारें दिखने को मिल रही हैं। नॉमिनेशन लिस्ट पर नाराजगी जताते हुए कई सारे BJP नेताओं ने कांग्रेस ज्वाइन कर लिया। इनमें जगदीश शेट्टार और लक्ष्मण सावड़ी भी शामिल हैं, दो बड़े-बड़े लिंगायत लीडर जो सिर्फ एमएलए नहीं, CM, deputy CM type post पर भी बैठ चुके हैं। लक्ष्मण सावड़ी को आप एक और वजह से जानते हैं, <laughs> ये नेता असेंबली में बैठ बैठकर फ्री इंटरनेट का पुरजोर इस्तेमाल कर रहे थे। ओए digital India, what to say, फकीरी है। कांग्रेस ने भी बढ़िया वॉशिंग मशीन में धुली हुई सफेद शॉल पहना दी और ट्रांजिशन पूरा कंप्लीट हो गया। कांग्रेस पार्टी में भी दरारें हैं, as a matter of fact DK Shivakumar और सिद्धारमैया के बीच में, लेकिन अभी भी पार्टी वन फेस एकजुट होकर कम से कम पब्लिक में अपीयर कर रही है। आ, ये जो रीसेंट डिफेक्शंस हुई हैं BJP टू कांग्रेस, इसमें डेफिनेटली कांग्रेस को एडवांटेज तो जरूर मिलेगा, ये वोट बेस जो है लिंगायत वोट बेस है अपने तरफ खींचने में। सबसे इंफ्लुएंशियल लिंगायत लीडर अभी तक भी BJP के बीएस Yediyurappa ही रह चुके हैं, पर कुछ सेक्शंस ऑफ कम्युनिटी खुश नहीं है जिस तरीके से Yediyurappa को साइडलाइन किया गया है, आडवाणी टाइप मार्गदर्शक मंडल में भेज दिया गया है। हालाँकि Yediyurappa खुद कह रहे हैं कि नहीं नहीं नहीं, मैंने तो वॉलंटरीली चीफ मिनिस्टर के पद से रिटायरमेंट ले ली है 2021 में। वैसे उनके शागिर्द बसवराज बोम्मई को, वो भी लिंगायत लीडर ही हैं, कुछ सीएम की कुर्सी पर बैठा दिया गया है, लेकिन BJP बीएसवाई और अपने लिंगायत सोशल बेस को इग्नोर नहीं कर सकते हैं। जब Yediyurappa ने एक टाइम पर 2012 में BJP से बगावत कर ली थी तो अगले इलेक्शन में BJP का खात्मा हो गया था, डेसीमेटेड। कांग्रेस उधर ट्राई कर रही है कि वो अपना सोशल बेस कंसोलिडेट करे और एक्सपैंड करे। हालांकि हाल ही में rahul gandhi ने एक पब्लिक मीटिंग में कास्ट सेंसस का मुद्दा फिर से उठाया और यह भी कहा कि कांग्रेस 50% रिजर्वेशन कैप को हटा के दलित और आदिवासियों को ओबीसी और उनको अपनी आबादी के परसेंटेज के हिसाब से रिजर्वेशन देने के लिए पूरी कोशिश करेंगे। BJP के मंदिर मॉडल के सामने क्या कांग्रेस की ये जो मंडल मॉडल है, ये जो पिच करने की कोशिश हो रही है, ये क्या सफल होगा? क्योंकि दलित और आदिवासी वोटर्स ट्रेडिशनली कांग्रेस के वोटर्स रहे हैं, उनको कंसोलिडेट करना कांग्रेस के लिए जरूरी है ताकि गुजरात टाइप इलेक्शन सिचुएशन ना हो जहां लास्ट में BJP ने बाजी मार ली, आदिवासी वोट्स अपने तरफ कर लिए। कांग्रेस चाहती है कि इस सोशल जस्टिस और मंडल पॉलिटिक्स के प्लेटफॉर्म के जरिए ऑपोजिशन यूनिटी किसी तरीके से बनाई जाए। हाल ही में चुने गए कांग्रेस के नए प्रेसिडेंट मल्लिकार्जुन खड़गे काफी रिस्पेक्टेड दलित नेता हैं गुलबर्ग से, अपने सोशल बेस को कंसोलिडेट करने में यह कांग्रेस के लिए यह भी एक फायदेदार सिचुएशन है। तो ये सब जो कैलकुलेशन है ये सिर्फ karnataka election के लिए नहीं है, ये 2024 को मद्देनजर रखकर किया गया है। मगर हिपोक्रेसी तो यहां भी है। यूपीए सरकार ने भी 2011 में कास्ट सेंसस का डेटा रिलीज नहीं किया था। Karnataka में भी जब सिद्धारमैया गवर्नमेंट ने 2014 में कास्ट सर्वे करवाया था तब भी डेटा रिलीज नहीं हुआ था। सूत्रों के अनुसार इसलिए नहीं हुआ था क्योंकि डेटा में पता चला था कि Karnataka में एससी पॉपुलेशन पहले पायदान पर है, मुस्लिम दूसरे पायदान पर है, लिंगायत और वोक्कालिगा कम्युनिटी के उतने नंबर नहीं है जितना पहले एस्टिमेशन था। तो सीनियर लिंगायत और वोक्कालिगा लीडर्स ने सर्वे रिपोर्ट को उसके अगेंस्ट हो गए और रिपोर्ट को दबा दिया गया। BJP और कांग्रेस के बीच में जेडीएस भी चाहती है कि वो चुनाव में थोड़ी बहुत तो अपनी अटेंडेंस भी दर्ज करे। कोशिश यह है कि वोक्कालिगा वोट बेस को रिटेन किया जाए, इतने सीट्स वो ले ले कि वो किंग मेकर के पोजीशन पे आ जाए। जेडीएस भी बाकी इंडियन पार्टीज की तरह काफी वंशवाद है। वैसे BJP का Karnataka में भी काफी नेपो बेबीज हैं और कांग्रेस तो वो तो छोड़ो। BJP और कांग्रेस दोनों जेडीएस का खात्मा चाहते हैं। वो चाहते हैं कि भैया देखो इस पर डिपेंड ना किया जाए, आपस में ही टकरा लेते हैं। जेडीएस भी उल्टा कई सारे कांग्रेस और BJP रेबल्स को अपनी पार्टी में शरण देती है, हा? <laughs> जिससे दोनों पार्टी का पत्ता कट सकता है। तो अंत में इस पूरे आयाराम गयाराम सिचुएशन में जनता के मुद्दों का क्या है, क्योंकि देखिए कटता तो सबसे ज्यादा जनता का ही है। Karnataka में करप्शन एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। BJP सरकार को 40% कमीशन सरकार भी कहा गया है, बहुत इनफेमस हो गई है। गवर्नमेंट पैसे लेती है, कॉन्ट्रैक्ट से पैसे लेती है, पहले 40% दो फिर पैसा रिलीज करेंगे, ये सब चीजें ऑन रिकॉर्ड है। 2022 में संतोष पाटिल, एक BJP वर्कर जो कि कॉन्ट्रैक्टर भी थे, उन्होंने अपने गांव में एक रोड कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट कंप्लीट किया। सरकार उनके पैसे तब तक रिलीज करने को राजी नहीं थी जब तक वो 40% कमीशन कट ना दे। संतोष पाटिल ने बहुत कोशिश की, कुछ उपाय निकले, हाँ, फोन, फोन लगाया, कोशिश की, दुहार लगाई, आखिर में जब कुछ नहीं हो पाया तो प्रधानमंत्री मोदी को वो चिट्ठी लिखते हैं जिसमें Karnataka के मिनिस्टर के एस ईश्वरप्पा को जिम्मेदार ठहराते हैं।
और आत्महत्या कमिट कर लेते हैं। इसीलिए आजकल वो आप मशहूर जो कहावत है, जो सेइंग है, जो दहाड़ है, वो आप नहीं सुनते हो।
न खाता हूँ न खाने दूँगा।
ऐसे खाने वाले और करप्शन केसेस अनगिनत आपको मिलेंगे Karnataka में। Karnataka कॉन्ट्रैक्टर्स एसोसिएशन ने अब प्रधानमंत्री को खत लिखकर भी यह बताया है कि ये 40% कट तो बहुत ज्यादा है, थोड़ा आप एडजस्ट करिए। वह हमारे देश में देखिए क्या क्या न चीज चल रहा है कि देश की नहीं, भारत की बात नहीं हो रही, बुद्ध का बाजार चल रहा हो, है कि हम सोच रहे हैं कि थोड़ा कम हो जाए कट तो ठीक है। और कॉमन सिटीजन के इश्यूज, उसकी तो कोई कमी नहीं है। अब ऐसा तो नहीं है कि Karnataka में education, health, infrastructure, women safety, agrarian districts के सारे इश्यूज पूरे तरीके से सॉल्व हो गए हों। बेंगलुरु को सिलिकॉन वैली बनाने के प्लान्स के बारे में आजकल कुछ खास भाषणों में सुनाई नहीं देता है, पर मेन स्ट्रीम मीडिया आपको बस यही बताएगी हिंदू मुस्लिम का खतरा चल रहा है और Karnataka को कर्नाटक बोलकर वो आगे बढ़ जाएँगे। तो रिजल्ट्स तो 13 तारीख को आएँगे, लेकिन इस इलेक्शन के रिजल्ट का इंपैक्ट उसके काफी देर बाद भी चलेगा। तो क्या BJP Karnataka मॉडल को सफल कर पाएगी या पूरे साउथ में अब यह मॉडल फिर चलेगा? क्या कांग्रेस BJP को टक्कर दे पाएगी? अगर हां तो 2024 की लड़ाई क्या अब और गरमाएगी? और क्या मंडल वर्सेस मंदिर जो एजेंडा है यह पॉपुलराइज हो पाएगा? क्या यह 2024 का इलेक्शन मुद्दा बनेगा? Karnataka election results पर हमारी नजर जरूर बनी रहेगी, लेकिन 2024 पर नजर भी हम बनाए हुए हैं और इस साल का सबसे महत्वपूर्ण इलेक्शन रिजल्ट 13 तारीख को ही आपको दिखने को मिलेगा। deshbhakt पर तो हम यही चाहेंगे कि भैया देखिए जो भी जीते, हाँ, सरकार भी हो, विपक्ष भी स्ट्रांग हो हमारे देश में, हाँ, कॉन्स्टिट्यूशन का भी और संविधान का भी सब रिस्पेक्ट करें, और देश को तोड़ने वाले ये जो टुकड़े टुकड़े वाले नेता हैं, कम से कम जनता इनको जड़ से बाहर निकालकर फेंके।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
Thanks to Kukufm for making this episode possible. Kuku FM का डाउनलोड लिंक मैंने नीचे दिया हुआ है, साथ में डिस्क्रिप्शन कोड DB50, जिससे आपका first month access to Kukufm 10,000 audio titles only at rupees 49। Do try it out.